हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू यार ओन बिहार बोर्ड एक्जाम चैनल दोस्तो आज के इस वीडियो में हम लोग इस्टोरी ओफ इंग्लिस का जितने भी अबजेक्टिव क्वेश्चन से इंपोर्टन अबजेक्टिव क्वेश्चन उसको हम लोग इस के आज के वीडियो म मैं आपको देना है यानि कि यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिया जाएगा पलस आपको चाप्षण्स दिये जाएंगे इसको आपको प्पी महें आपको इसका आन्सर टिक लगाना है और लाश्ट मा vert with इःए से अंसर सही हुआ तो चले दोस्तों शुरू करते बीना टाइम वेस्ट की हुए कह रहा है चूस्ट राइट अंसर फ़र्ट नमर्ड क्वश्चन अधा इंग्लिश लेंगवेज इस मच यंगर देन्ट यानिके इंग्लिश लेंगवेज से English language क्या है यंगर है यानि कि इसका जो उदे हुआ है ये बाद में हुआ है चलि नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा है नेक्स्ट न करा हूं ग् caucus ऐंग्लेंड इड़ेंड एंग्लेंड इड़ेंड और ग्वेस्ट किसने इंग्लेंड को उसका नाम और उसका लेंड़े सिया तो जैसे कि चार television थैउसर होजाएगा जिए सब्सक्रेंद इस नम करता ந देखें हैं अध। next question करा the term English was derived from the name यानिकि यह जो term है word है English वो किसे name से derived किया गिया है तो यह किया गिया है यह एंगल स्नेम से यानिकि ए नंबर इसका right answer होगा sorry इसका right answer हो जागा इन में से कोई भी नहीं यानिकि यहां पर कोई भी ऐसा answer दिया वा नहीं है चलिए next question के ओर बढ़ते है next question क्या करा है next करा है Chinese is spoken by more than deaf people Chinese is spoken by more than deaf people यानि कि कितने people से ज्यादा लोग Chinese बोलते हैं यानि कितने लोग से भी ज्यादा लोग Chinese बोलते हैं तो यहाँ पर हो जागा 8 million यानि कि 80,000,000 से भी ज्यादा लोग Chinese language का use करते हैं चले नेक्स्ट क्या करा है, नेक्स्ट क्या करा है, नेक्स्ट क्या करा है, नेक्स्ट क्या करा है, the history of English language is just about 10 years old, यानिकि इंग्लिस लेंग्वेज का जो हिस्ट्री है, इतियास हो, शिर्फ 10 साल पुडाना है, तो आप लोग इसका अंसर फटाफट कॉपी में कर दीजे, यहा पंद्रहसो साल जो हिस्ट्री है, इंग्लिस लेंग्वेज का पंद्रहसो साल पुराना है, नेक्स्ट है, question, middle English covers, middle English covers, यानिकि किस period में middle English का जो है, middle English को किस-किस period के बीच में रखा जाता है, तो middle English यहां, जैसे कि आप अप्शन देख पाढ़ होंगे, चार अप्शन तो यहां पर राइट अंसर हो जागा, option number 4, यानिके, ग्याड़सो पचास ADC, यानिके, ग्याड़सो पचास इसवी से, पंद्रहसो इसवी के बीच के English period को बोलते है, middle English, next question क्यों बढ़ते है, next question क्या करा है, in England, printing press was invented, काफी important question है, in England, printing press was invented, यानिके, इंग्लेंड में जो है, printing printing press का invention आविशकार कब हुआ, तो यहां पर राइट अंसर होगा, 1476, यानिके, इसका राइट अंसर होगा, काफी important question आप इसको ज़रूर ध्यान रखेंगे, चले, next question क्यों बढ़ते है, next question क्यों बढ़ते है, next question क्यों बढ़ते है, old English period covers, old English period covers, तो जैसे के, चार option देख पढ रहा है, the Norman conquest in England to place in dash AD, in dash, तो यहां पर जैसे के, चार option देख पा रहे हैं, तो इसका जो राइट अंसर होगा, option number 2 हो जाएगा, यानिके, AD 1066, यानिके, 1066, अगला question है, in the OE period, यानिके, old English period, in the old English period, the two major influences were, यानिके, old English period में, दो major influences कौन कौन से थे, तो यहां पर राइट आ Latin and Scandinavian, Latin and Scandinavian, इसका राइट अंसर हो जाएगा, next question के बढ़ते हैं, कह रहा है, about dash Christianity, begin to spread in English, about dash, यानिके, Christianity, Christianity, जो है, वो कब बिगेन हुआ, इस English को spread करने के लिए, फैलाने के लिए, तो इसका राइट अंसर हो जागा, about 600 AD, यानिके, 600, इस वी में, next है, the golden period of old English literature was the era of, यानि यानिके, old English का golden period, old English literature का, जो golden period काया था, वो किसके जमाने को काया था, किसके era को का जाता है, तो यहाँ पर right answer हो जागा, option number A, यानिके, king Alfred, king Alfred के era को golden period of old English literature का जाता है, next question कह रहा है, middle English period is accepted to be from, यानिके, middle English period कब से, कब तक accept किया जाता है, तो यहाँ पर right answer हो जागा, option number A, यानिके 1150 इसवी से लेकर के 1520 तक नेक्स्ट क्वेश्टन कराया है दे प्रिंटिंग प्रेस वस सेट अप बाई विलियम कैक्स्टन जहां रखेंगे विलियम कैक्स्टन यानिके यहां पर राइट आंसर आजगा ऑप्शन निमबर बी यानिके 1476 जैसे के अभी हम लोग ने इससे पहले के क्वेश्टन में इसको कवर किया था नेक्स्ट क्वेश्टन है दा फर्स्ट फेज अफ मिडिल इंग्लिश लिटरेचर का पहला फेज वो किस प्रेट को कवर करता है तो यहां पर राइट आंसर हो जगा ऑप्शन नमबर सी यानिके सब्सक्राइब यानिके मिडिल इंग्लिश लिटरेचर का जो सब्सक्राइब करता है तो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा अप्शन नमबर ए यानिके 1520 इसवी आप जरूर ध्यान ड़केंगे 1520 से जो है modern English का पिरियड शुरू होता है नेक्स्ट क्वेस्टन है दे प्रिंटिंग टेक्नोलोजी दे प्रिंटिंग टेक्नोलोजी वस इंट्रोड्यूज इन इंग्लिश इन यानिके इन इंग्लेंड इन तो यहां पर राइट आंसर हो जगा ऑप्शन नमड़ भी यानिके 1460 इन इस नाम से किसको जाना जाता है तो यहां पर राइट आंसर हो जगा अप्शन नमड़ त्री यानिके 18th century 18th century को आगस्टन इस के नाम से जाना जाता है नेक्स्ट है the British grammar was written by J. Buchanan in Desk यानिके British grammar जो है वो J. Buchanan के दोरा लिखा गया कब लिखा गया तो right answer हो जगा option number A यानिके 1762 में यानिके 1762 में काफी important question आप इसको ज़रूर ध्यान रखेंगे next question है Desk has the largest number of native speakers किसके पास largest number बहुत ही ज़्यादा संख्या में native speakers है तो यहाँ पर right answer हो जगा option number यानिके Chinese Chinese के पास बहुत ही ज़्यादा native speakers है क्योंकि उसकी आबादी भी बहुत ही ज़्यादा है Chinese भास को Mandarin बोलते है Mandarin ध्यान रखेंगे आप next question क्यों बढ़ते है next question करा रहा है in the UK the USA UK means United Kingdom the USA तो ध्यान रखेंगे UK हो गया USA होगे इसमें दर का यूस आगे होता है जबकि किसी भी और countries के आगे दर का यूस नहीं होता है तो इन the UK the USA Ireland Canada Australia New Zealand and South Africa English is spoken as a यानिके इन देशों में English को किस रूप में बोला जाता है तो राइट आंसर हो जागा मर्दर टग यानिके मात्रिभासा के रूप में बोला जाता है next question क्यों परते हैं कह रहा है in India Singapore Malaysia Nigeria Namibia Botswana etc English is spoken as a यानिके इन देशों में English को किस रूप में बोला जाता है तो यहां पर हो जाएगा second language के रूप में इन देशों में बोला जाता है next है English is also used as a desk by the Anglo-Indian Community of India यानिके इंडिया का जो Anglo-Indian Community है वो English को किस रूप में यूज करते हैं तो यहां हो जाएगा mother tongue mother tongue के रूप में यूज करते हैं next है in China Japan USA Saudi Arabia Egypt Iraq Eritrea France Germany Switzerland Mexico Brazil etc English is spoken as a desk इने किस रूप में इंगलिश को इन देशों में बोला जाता है तो यहां पर राइट आंसर हो जागा option no.2 यानिके बी foreign language यानिके विदेशी भासा के रूप में चले next question के उपड़ते नेक्स्ट कर आए English developed from the speech of the desk English developed from the speech of the desk यानिके English जो developed हुआ वो किसके speech से तो राइट आंसर हो जागा option no.2 यानिके एंगलो सैक्सर के next question करा American English differs from British English in the sphere of यानिके American English British English से differ है यानिके भिन है तो किस परकार भिन है तो यह हो जागा all of these यानिके vocabulary grammar spelling साड़ा कुछ इसका अलग है American English British English से vocabulary में भी अलग है grammar में भी और spelling में भी जैसे कि आप जानते होंगे British English में color को C O L O U R लिखा जाता है जबकि American English में C O L O R लिखा जाता है तो और भी बहुत सारी ऐसी words है यानिके यह vocabulary में भी grammar और spelling तीनों में यह अलग है American English चले नेक्स्ट क्यों बढ़ते हैं कि नेक्स्ट क्यों कर रहा है अबाउट 10 years ago Latin was a world language अबाउट 10 years ago Latin was a world language Latin जो है वह एक world language था कितने साल पहले तो यहां पर है हो जाएगा यहां पर option number a यानिके 800 यानिके 800 साल पहले जो है वह Latin language जो था वह एक world language के रूप में था चले नेक्स्ट क्रेस्ट क्यों बढ़ते हैं next क्या करें कि विद दें वू फाल इंपायर रोमन साम्राज पॉल होना यानि पतन होना निए फ्रose के में लेंग्विज फाल धोल Cour नृपलर यूद Tiा उसका पतन हम चलेंबे नेक्स्ट क्रश्चन के बढ़त यह देक्तें हैं नेस्स्ट करा रहा है in the last few decades of the days century the English language has seen rapid changes in the last few decades of the days century, the English language has seen rapid changes यहां पे राइट अंसर होजागा option number C यानले के 20th century नेक्स्ट क्षेशन है, इन दे लास्ट डिकेट्स अफ तुर्लियर कॉंसेप्ट अफ इस्टेंडर इंग्लिश धैस है बिन डिलुटिटेड, तो यहां पे राइट आंसर हो जाएगा उसके लिए भी काफी इंपोर्टेंट है, तो यहां पे राइट आंसर हो जाएगा, अप वैसे भी Now the lips are falling first के जो राइटर हो वो डबलो एच अर्डें है, नेक्स्ट है काफ़ी इंपोर्टेंट क्वेशन, दे कैंटर रबड़ी टेल्ज ओस रीटेन बाई, तो यहां पे राइट आंसर हो जाएगा चासर, विलियम चासर, नेक्स्ट क्वेशन है, दे फेरी क्वीन तो हो जाएगा है यहाँ पर राइट आंसर स्पेंसर तो काफी इंपोर्टेंट क्रश्चन है यहाँ पर आप जरूर इसको ध्यान रखेंगे नेक्स्ट है डॉक्टर फोस्टस वोस रिटेंट वाई तो यहाँ पर राइट आंसर हो जागा ऑप्शन नमर्ड ए यानिके काफी इंपोर्टेंट क्रिचन है वेडरी वेडरी इंपोर्टेंट क्रिचन आपके बौ lavender केलिए कह रहा है वीनेस एड bissल इस वोस कम्पोजड वइन एडोनिस वस्ट कमपोजड वई तो यहाँ पर राइट आंसर हो जागा शेक्स ही anxiety गाका रिट स्थेंगा नेक्स्ट प् यहाब रहर जूँद गींगे यहाब और मेंको ज्पीन लौश याने चले निंदन मिल्टल को जो ईसके जो वो जौन में लुटर काफी इंपोर्टन कोश्चन आप इसको ज़रूर ध्यान रखेंगे नेक्स्ट है नेक्स्ट है परेडाइस रिगेंड वो रीटेन वे परेजाइस रिटेन वो रीटेन वी तो अप्चिन नमबर एनिके जौन मिल्टन इसका राइट आंसर हो जाएगा न आलेक्सेंडर पोप इसका राइट आंसर जाएगा ओड़ स्लाइन टू एडर इस हूंन फोज दिस डिवाइज-डीन कि यहां पर हो जाएगा यहां पर हो जाएगा अधिया विल्यम वर्टमर्ट वह आशकर इंट-वैंटर ब्लीम वर्टम वाट्व खेल काफी इंपर इम्ट लेंगे से लैंटिन ग्रीक फ्रेंच या नन अफ दिस तो ऑप्शन नमर बी यानिके ग्रीक लेंगवेस से यह आया है वर्ट ड्रामा आगे है ड्रामा इस दॉस्टाइब जानते हैं ड्रामा काफी पॉपुलर है इसलिए पॉपुलर इसका राइट अंसर होगा नेक्स्ट आ external accessory in drama is drama का external accessory है वो क्या है तो option number is necessary यानिक Supor external accessory in drama is necessary यानिकIs option number B write answer होगा next है a good dramatist treats his character with a good dramatist treats his character with तो option number B यानिकि impartiality इसका right answer होगा next है for a drama exposition is option number इसका होजाएगा C यानिकIsnym यहां पर यहां पर राइट आंसर हो जाएगा अप्शन नमर भी यानिके सोड़ो ट्रेजटी एंड्स विट सोड़ो तब इसको जरूर ध्यान रखेंगे नेस्ट है कॉमेडी एंड्स विट तो जैसे कि आप देख पा रहे हों जानते होंगे कॉमेडी जो है इसका है सोड़ाइट उन्हनों का मिक्स कर जानसे हैं इसका और कमेडी कॉमेडी नीच्च है पार्जिस सोल्ली तू ऑप्शनन enrolled मगरısı एंड्सका जा सिरो घुक्त ष 거지 नेक्स्ट है sacred place we are known as तो यहां पर right answer हो जागा option number C यानिके miracle place नेक्स्ट question के पर बढ़ते है miracle went out of एक्सलेस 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 टिकल hand by the ears तो इसका right answer हो जागा option number C यानिके 1300 प्रश्ट प्रश्ट इसका इसका मिडिल एजेस नेक्स्ट है the first English इसका right answer हो जागा गोड़ गड़ गोड़ डक नेक्स्ट है हम्लेस वोस रिटेन वैं तो जैसके हम लोग उन्हें से पहले भी बात किया तो इसका आप जरूर ध्यान रखेंगे नेक्स्ट है डॉक्टर फॉस्टर वोस रिटेन वाई तो इसका right answer हो जागा option number यानिके मार्थ लोगे नेक्स्ट क्वेश्टन क्यों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्टन है Queen Elizabeth Rand from Queen Elizabeth Rand from यानिके कब से कब तक उसका शासन रहा तो Queen Elizabeth इसका शासन रहा 1558 से 1603 यानिके 1558 से 1603 तक चले नेक्स्ट क्वेश्टन क्यों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्टन कराया है murder in the cathedral was written by murder in the cathedral was written by तो option number C यानिके T.S. Eliot इसका right answer हो जागा next the greatest achievement of 18th century is the rise of death यानिके 18th century का जो सबसे महांतम achievement है वो क्या है तो हो जागा novel अगला है बुनियान was born in बुनियान कब उसका जन्म कब हो तो option number A यानिके 1618 नेक्स तर्फारन और अभल अभल तो तो मोडर्न नौवेल की जो है पायोनिर कहा जाता है ही राका जाता है इसको कराता है तो option number B यानिके बुनियान को देनिल डिफो वोस डाइदिन तो काफ़-कॉर्टन को या डेनियल डेफो-क याद तो कब डाइद हो और 1731 में नेस्ट क्यतिन कर ओए द्याहिवड़ घ्न नोवेल इस्टो रिचिन को अगला फ्सफिट नामा सिन के लिखन का नाम है उत्संच कि नवर कि रिचल सन जाएगा रिचर्ड्स संद इसका राइट आंसर हो जगा अगे है टॉम जोन्स वोज रिटेन बाइट टॉम जोन्स किसके दौरा लिखा गया तो अप्शन नमर सी यानिके फिल्डिंग के दौरा लिखा गया थे नेस्ट फिल्डिंग गेव जैनुएन पिक्चर्स ऑफ डैस तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा अप्शन नमर टू यानिके मेन एंड विमेन नेस्ट है ओलिवर गॉल्ड स्मिंट गॉल्ड स्मित वोस बॉर्ड इन तो अप्शन नमर ए यानिके 1728 इसका राइट आंसर होगा नेक्ट नेक्स्ट क्वेश्टन काफी इसको जरूर घ्यान में रखेंगे यानिके स्कॉट के दरह सीन को काफी एसेंसियल बना गया था फिक्शन में नेस्ट है पिक विक पेपर फिक विक पेपर वह रिटेन भाई तो काफी इंपर्ण प्टेंड नेक्ट कोशन है यह किसके दोरा लिखा गया फ्टीक टो बढ़ते हैं कि देविट कॉपर फिल्ड वस रिटेन भाई तो काफी इंपोर्टेंट क्वेशन है यह भी काफी इंपोर्टेंट और सी यानिकि डिकन्स चार्स डिकन्स इसका राइट आंसर हो जागा चलिए नेश्ट पर्षेन की बढ़ते हैं बोलठा आर एल इस्टी वेंस वस बॉर्ण इन आर एल इस्टी वेंसन वस बॉर्ण इंत ऑप्शन नमर्ट त्री यानिके 1850 अटाइट सो पचास ने इसका जन हुआ था चलिए नेक्ट क्यों करते हैं नेक्ट क्या करता है तो इसका राइट आंसर हो जागा आर एल इस्टी वेंसन अगला है काफी इंपो लॉटेंस को जाए आठ डि लौन्ष क्या थि तो इंडियन नेवरेश्ट ते अमेरिकन राइटर थे या फिर कैरेबियन राइटर थे या फिर ब्रिटिश राइटर थे तो यहां स्वाइफ यह जो बुक है वो किसके द्वाड़ा लिखा गया है तो यहां पर जैसे के चार अप्शन देख पा रहे हैं तो कूली लिखा गया है आपके बुड़े जाम के लिए नेक्स ठटैंट एंद रॉप वह सेंगे वह तो काफी अंशन यागा राजार राव इसको यहां पर आपको यहां पर इस्टोडी ऑफ इंग्लिस का पूरा प्जिक्टिब्स कवर कड़ा दिया गया है और इस्टोडी ऑफी इंग्लिस से जो भ बार से और आने की कोई भी समभावना नहीं है तो आप इसको जो भी important में question बताया हूं उसको आप ज़रूर ध्यान में रखेंगे और आप इसको आप इसको speed बढ़ा करके भी देख सकते हैं जो important बता रहा हूं उसको speed कम करके normal speed करके आप इसको देख सकते हैं तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जैहीं जैभारत